जानेंगे एक मोटर चाहे एक बल्ब को पाँच जगह, दो जगह, दस जगह से ऑन करे और वहीं से बंद करे, इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है, चलिए आज इसी वीडियो में हम जानेंगे। तब तक आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए ये हमने नॉर्मल स्विच लिए है। नॉर्मल स्विच में दो टो टर्मिनल जोड़ने के लिए होता है, जो भी स्विच हो उसमें दो ठो टर्मिनल जोड़ने के लिए होता है। तो आपको क्या करना होगा, ये निचले वाले टर्मिनल में से एक तार निकालकर इसमें जोड़ देना होगा और फिर इसी में से निकालकर इसमें जोड़ देना होगा। चलिए आप जोड़कर बताते हैं। ये हमने यहाँ से यहाँ जोड़ दिया है, फिर इसी में से लूप कर कर एक तार यहाँ निकाल लिए हैं। आपको अब जितना स्विच चाहिए इसी तरह इसमें आप जोड़ते चले जाइएगा। देखिए ये तीन ठो हम जोड़ देते हैं। देखिए तीन ठो जोड़ दिए, और ही चाहिए तो फिर यहाँ से एक तार आप लूप कीजिएगा, फिर बढ़ा लीजिएगा। चलिए अब जोड़कर फिर बताइए देते हैं। देखिए यहाँ से जोड़कर हमने यहाँ जोड़े हैं, फिर यहाँ से जोड़कर फिर इसमें जोड़े हैं, फिर इसी तरह इसमें भी लाकर जोड़ दिए हैं। अब आपको क्या करना होगा, इसी तरह ऊपर से एक यहाँ और एक यहाँ और एक यहाँ, हम दो विधि बताएंगे। एक फर्स्ट बता देते हैं, उसके बाद आपको सेकेंड वाला विधि बताएंगे। देखिए नीचे वाले हमने जैसे जोड़े हैं उसी तरह ऊपर में भी जोड़ दिए हैं। अब क्या करना होगा आपको, देखिए बल्ब में दो ठो तार होता है, आप लोगों को पता होगा, चाहे मोटर में दो ठो तार होता है, चाहे आप जो भी लगाए उसमें दो ठो ही तार आता है। एक आता है अर्थिंग, तो अर्थिंग आप कहीं से दे सकते हैं। जैसे मोटर है तो दो ठो तार सबसे आवश्यक है चलाने के लिए, एक न्यूट्रल और एक फेज। तो ये फेज वाला है तो कहीं एक स्विच में यहाँ पर, चाहे यहाँ पे, चाहे यहाँ पे, चाहे यहाँ पे, कहीं भी एक जगह जोड़ दीजिएगा। चलिए जोड़ लेते हैं। देखिए हमने एक ये पीला वाला लेकर ऊपरे वाले में जोड़ दिया है। अब मेरा बच गया स्विच का नीचे वाला टर्मिनल। नीचे वाला टर्मिनल में यहाँ पर आपको फेज का तार कस देना होगा और यहाँ पे न्यूट्रल आपको डायरेक्ट मिला देना होगा। हम एक विधि और बताएंगे, तब तक वीडियो देखते चलिए। और एक विधि हम इसके बाद में बताएंगे। एक यहाँ फेज कसिएगा, यहाँ एक न्यूट्रल कस दीजिएगा। जैसे देखिए ये मेरा न्यूट्रल का तार है, तो न्यूट्रल यहाँ हम डायरेक्ट मिला देते हैं।
मिलाने के बाद में आपको यहाँ पे फेज कसना है। तो आप देखिए मेरा ये फेज का तार है, ये लाल वाला यहाँ नीचे स्विच में हम कस देते हैं। देखिए यहाँ हमने फेज कस दिया है और डायरेक्ट यहाँ न्यूट्रल हमने मिला दिया। मिलाने के बाद में इस पर आप टेप लगा दीजिएगा, टेप लगा दीजिएगा, उसके बाद लाइन चालू कर दीजिएगा। देखिए अब हम सारे स्विच को पलट दिए हैं। पलटने के बाद में अब जैसे ही सारा स्विच अभी बंद कर देते हैं। ये देखिए सारा स्विच अभी बंद है। अब जैसे ऑन करेंगे तो ये मेरा जलने लगेगा। देखिए जहाँ से ऑन कीजिएगा तो यहीं से बंद होगा, फिर यहाँ से ऑन कर सकते हैं, यहाँ से बंद कर सकते हैं, फिर यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं और यहाँ से बंद नहीं कर सकते हैं, फिर यहीं से बंद कर सकते हैं। इसी तरह आप दो जगह से चलाइए, चाहे चार जगह से चलाइए, चाहे पाँच जगह से चलाइए, आप मोटर का कनेक्शन दस जगह से भी चला सकते हैं। इसी तरह कनेक्शन किया जाता है। सारे तार को इस तरह जोड़ दीजिएगा। अब चलिए दूसरा विधि हम स्टार्ट कर लेते हैं। दूसरा विधि में हम लोग क्या करेंगे, एक इसमें फेज दे देंगे कहीं से भी और इसमें बल्ब का तार निकाल देंगे। फिर इसी तरह इसमें फेज दे देंगे और बल्ब का तार निकाल देंगे। जैसे बल्ब देखिए, बल्ब है ये मेरा, तो न्यूट्रल आपको इसमें डायरेक्ट मिला देना होगा। देखिए न्यूट्रल हमने डायरेक्ट मिला दिया। अब करना क्या होगा, जितना स्विच है तो उसमें आप तार कस दीजिए। एक तार देखिए हमने कस दिए हैं, इसी तरह इसमें कस लीजिए सारे स्विच में। उसके बाद देखते हैं। देखिए चार ठो या पाँच ठो जगह जगह से चलाना हो, जितना स्विच रखना हो, सारे ऊपर वाला स्विच को आप कसने के बाद में एक जगह क्या कीजिएगा आप लोग, अब इसको इसी तरह से एक साथ में जोड़ दीजिएगा। देखिए एक साथ में इस तरह से जोड़ दीजिएगा और जोड़ने के बाद में आपका बल्ब का भी तार लेकर इसमें जोड़ दीजिएगा। अब चलिए जोड़कर देखते हैं। देखिए एक साथ में ऊपरे वाला निकाल कर हमने जोड़ दिया। जोड़ने के बाद में इस पे टेप लगा दीजिएगा। देखिए हमने टेप लगा दिए हैं। अब इसी तरह इसमें फेज, इसमें फेज और इसमें फेज और इसमें फेज, तब फेज के लिए भी तार आपको निकालना पड़ेगा। अब चलिए निकाल लेते हैं। देखिए हमने सभी फेज देने के लिए तार कस लिए है, चाहे आपके पास जहाँ से भी हो आप फेज ले आकर दे दीजिएगा और इस तरह से जोड़ दीजिएगा। जोड़ने के बाद में देखिए ये मेरा फेज का तार है। अब सारे को एक साथ में हम जोड़ देते हैं।
देखिए हमने सारे को एक साथ में जोड़ दिया है। जोड़ने के बाद में देखिए यहाँ पे फेज जोड़े हैं, एक बार और बता देते हैं। यहाँ पर फेज जोड़कर सारे में फेज दे दिए हैं और यहाँ से तार निकाल कर डायरेक्ट इसमें मिला दिए हैं और यहाँ पे न्यूट्रल दे दिए हैं। आपको जितना स्विच मन करे इसी तरह सारे में फेज दे दीजिएगा, न्यूट्रल डायरेक्ट मिला दीजिएगा और उसके बाद में जहाँ से आप ऑन कीजिएगा वहाँ से ऑन होगा, वहीं से आपको बंद होगा। आप चलिए चेक कर कर बता देते हैं। देखिए हमने दे दिए हैं, कोई स्विच ऑन है, इसको हम पहले ऑफ कर देते हैं। देखिए ये ऑफ कर दिए, फिर यहाँ से ऑन करेंगे तो यहीं से बंद होगा, फिर इसको ऑन करेंगे तो यहीं से बंद होगा, फिर इसको हम ऑन करेंगे तो जलेगा और फिर बंद कर सकते हैं। इस तरह आप एक जगह से एक मोटर को दस जगह, दो जगह, पाँच जगह या पंद्रह जगह से चला सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें।